हेलो दोस्तों, welcome to my channel Neetika study point. और आज का हमारा टॉपिक है kingdom Monera. हम kingdom Monera के बारे में डिटेल से जानेंगे। आज हमारा मेन जो टॉपिक रहेगा, हम कवर करेंगे classification of kingdom Monera या फिर मोनेरा जगत का वर्गीकरण। यदि हम देखें तो यहाँ पे मोनेरा जो जगत है उसको हम अगर डिटेल से जानना चाहते हैं, उनमें पाए जाने वाले जीव के बारे में डिटेल से देखना चाहते हैं, तो इन्हें आप चार भागों में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें पहला है bacteria, दूसरा है actinomycetes, तीसरा है cyanobacteria और चौथा है archaebacteria. दोस्तों, यदि आपको जो मोनेरा जगत है उसके बारे में पूरा डिटेल से जानना है, उसके मेन जो फीचर है उनमें पाए जाने वाले जीवों का उसको जानना है, तो आप देख सकते हैं मैंने एक वीडियो बनाया है, आप उसको जाके देख लीजिए मेरे चैनल पे। मैं लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पे हम यदि देखें तो चार टाइप हो गए हमारे जगत मोनेरा में। पहला है bacteria, दूसरा है actinomycetes, तीसरा है cyanobacteria और चौथा है archaebacteria. आज हम इन चारों के बारे में डिटेल से जान लेंगे। यहाँ पे सबसे पहला यहाँ पे हमारा है जीवाणु या फिर bacteria. यदि हम देखें तो ये सामान्य एक कोशिकीय या फिर यूनिसेल्यूलर होते हैं। और यहाँ पे देखें तो इन जीवाणु जो होते हैं इनका सबसे पहले जो खोज है उसे किसने किया था, लीवेनहॉक के द्वारा किया गया था सोलह सौ तिरासी में। दोस्तों, मैंने bacteria की खोज और इनका जो इतिहास है उसका वीडियो बनाया है, डिस्क्रिप्शन में आप लिंक देख लीजिएगा। यदि हम देखें तो जो bacteria हैं वे ऐसा कोई भी जगह नहीं है पृथ्वी में जहाँ पे ये पाए नहीं जाते हों, मतलब कि ये सर्वव्यापी होते हैं, ये प्रोकैरियोटिक होते हैं। प्रोकैरियोटिक मतलब ऐसे जीव होते हैं जिनमें सत्य केंद्रक का अभाव होता है। ये स्वयंपोषी, परजीवी, मृतोपजीवी या सहजीवी हो सकते हैं। और इनके जो कोशिका है, सेल है, उसमें जो ऑर्गेनेल पाए जाते हैं जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी का है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, लवक आदि, इनमें जो है इनका अभाव होता है। इनमें कोशिका भित्ति पाई जाती है जो कि सेल्यूलोज की होती है। कोशिका भित्ति में पेप्टिडोग्लाइकन एवं एसिटल म्यूरेमिक अम्ल भी पाया जाता है। यदि हम यहाँ पे देखें तो इनमें जो राइबोसोम है वो सत्तर एस प्रकार का पाया जाता है। कुछ जो bacteria होते हैं उसमें फ्लैजिला या फिर कसाबिका पाए जाते हैं जो कि इनमें प्रचलन में सहायक होते हैं इनके। और इनमें जो यदि हम प्रजनन देखें तो इनमें एंडोस्पोर्स के द्वारा इनका प्रजनन होता है, या फिर वर्धित प्रजनन इनमें देखें तो वो बाइनरी फिजन के द्वारा होता है। यहाँ पे यदि हम देखें तो इनमें लैंगिक प्रजनन संयुग्मन के द्वारा होता है। तो यहाँ पे हमारा पहला जो टाइप था bacteria वो पूरा हो गया। यदि हम देखें दूसरा यहाँ पे प्रकार है तो वो हो जाएगा हमारा एक्टिनो। अब हम देखेंगे कि actinomycetes क्या होते हैं।
actinomycetes या फिर इन्हें तंतुवत या कवकसम जीवाणु भी कहा जाता है। यहाँ पे actinomycetes में देखें तो यहाँ ये दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला है एक्टिस जिसका अर्थ होता है रे और दूसरा है माइसिस जिसका अर्थ होता है फंगस। ये बहुकोशिकीय प्रोकैरियोटिक कोशिका संरचना वाले तंतुवत bacteria होते हैं। और यदि हम देखें तो इनका जो नाम है वो कवक सम कहा जाता है, क्योंकि ये जो बैक, ये जो जीवाणु है कवक सम जीवाणु है या फिर actinomycetes है, इनमें कवकों एवं कवकों मतलब कि फंगस एवं bacteria दोनों के समान लक्षण पाए जाते हैं। चलिए देखते हैं कि इनमें कौन-कौन से लक्षण है, कैरेक्टर है जो यहाँ पे फंगल या फिर कवकों के समान पाए जाते हैं। तो यहाँ पहला है कि इनमें तंतुवत शरीर पाए का पाया जाना, इनका जो शारीरिक संरचना है वो तंतुवत होता है जो कि कवकों का एक विशेष लक्षण है। दूसरा है तंतुओं का वायवीय शाखाओं पर कोनिडिया का बनना, इनका जो शाखा होता है ऊपरी शाखा होगा लास्ट में टीप में, वहाँ पे क्या बनता है, कोनिडिया बनता है जो कि कवकों में भी बनता है, इसी कारण इन्हें कवक सम भी कहा जाता है। यदि हम देखें इनमें जीवाणु के समान कौन-कौन से लक्षण पाए जाते हैं तो यहाँ पे जो बैक्टीरियल कैरेक्टर है इनके, ये पहला प्रोकैरियोटिक कोशिका संरचना वाले होते हैं। देखिए bacteria प्रोकैरियोटिक जीव हैं और इसीलिए इन्हें मोनेरा जगत में रखा गया है। मोनेरा जगत के अलावा जो दूसरे किंगडम है वे सभी यूकैरियोटिक होते हैं, परंतु यहाँ पे जो bacteria जगत है या फिर जो यहाँ हमने देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि जो मोनेरा जगत है वो केवल प्रोकैरियोटिक होता है, तो इसीलिए जो कवक समजीवाणु है वो प्रोकैरियोटिक होते हैं जो कि यहाँ bacteria का महत्वपूर्ण लक्षण है। दूसरा है कि ये ग्राम स्टेनिंग का गुण पाया जाना, bacteria का ग्राम स्टेनिंग किया जाता है और ये गुण ये जो actinomycetes है उसमें पाया जाता है। तो इसी कारण इन्हें क्या किया गया कि इनमें दोनों समान लक्षण पाए जाते हैं, इसी कारण इन्हें विशेष तौर पर जीवाणु का जो वर्ग है जो वो है किंगडम है मोनेरा जगत, मोनेरा किंगडम, उसमें इन्हें रख दिया गया है। यदि हम बात करें तो ये मुख्यतः मिट्टी में, जल में, कीचड़ में, खाद्य पदार्थों में, खादों आदि में पाई जाती हैं। इनकी जो अधिकांश प्रजातियां हैं वो मृतोपजीवी होती हैं तथा कुछ प्रजातियां पैरासाइट्स भी होती हैं। इनकी परजीवी प्रजातियां पौधों एवं जंतु में विभिन्न प्रकार की रोग उत्पन्न करती हैं।
यहाँ पे हम देखें तो जो actinomycetes हैं उनमें जो प्रजनन है वो कोनिडिया और ओइडिया के द्वारा होता है और इसमें जो कोनिडिया का जो निर्माण है वो कोनिडियोफोर्स के ऊपर होता है।
ये तंतुवत होते हैं तथा इनके तंतु किरणनुमा या रे लाइक वृद्धि करते हैं, इसी कारण इन्हें रे फंजाई भी कहा जाता है।
actinomycetes के बारे में जान लिया। तीसरा टाइप है cyanobacteria. इन्हें नील हरी शैवाल भी कहा जाता है। ये यूनिसेल्यूलर या बहुकोशिकीय हो सकते हैं। ये तंतुवत प्रकाश संश्लेषी होते हैं। इन्हें पहले नीली हरी शैवाल या फिर blue green algae माना जाता था, इसी कारण इन्हें एल्गी के अंतर्गत रखा गया था।
पर यहाँ पे आधुनिक जो वैज्ञानिक थे, साइंटिस्ट हैं, उन्होंने देखा कि ये प्रोकैरियोटिक होते हैं और इसी कारण इन्हें मोनेरा जगत में रख दिया गया, क्योंकि केवल मोनेरा जगत में ही प्रोकैरियोटिक जो जीव हैं वो आते हैं। इसी कारण cyanobacteria अब मोनेरा जगत में पाया जाता है। यदि हम देखें तो ये तालाबों, पोखरों, नम भूमि, धान के खेतों में पाए जाते हैं और ये स्वयं पोषी के रूप में पाए जाते हैं। कुछ cyanobacteria जो हैं वो सहजीवी के रूप में लाइकेनो, एजोला या फिर फर्न और ब्रायोफाइट्स आदि के साथ सहजीवी सहजीवी रूप में पाए जाते हैं। चलिए इनमें जो महत्वपूर्ण लक्षण है वो देख लेते हैं। ये जल एवं नम भूमि पर पाए जाते हैं। ये ऑटोट्रॉपिक होते हैं और इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है, क्लोरोफिल ए एवं सी पाया जाता है। देखिए इन्हें इसीलिए नीली हरी शैवाल कहा जाता है क्योंकि ये इनमें क्लोरोफिल पाया जाता है और ये अपना भोजन स्वयं बना सकते हैं। पर यहाँ पे मैंने फिर यहाँ मैं बताना चाहूँगी कि ये प्रोकैरियोटिक है, इसी कारण इसे मोनेरा जगत में रख दिया गया है। इनकी कोशिकाओं के चारों ओर एक श्लेष्मिक आयरन पाया पाया जाता है जिसे म्यूकोपेप्टाइड्स कहा जाता है और इनमें पेप्टिडोग्लाइकोन भी होता है। यहाँ पे प्रत्येक कोशिका के चारों ओर सेल्यूलोज की बनी सेल वॉल पाई जाती है। यदि हम देखें तो कोशिकाओं में जीवाणुओं के समान इनमें प्रारंभिक प्रकार का केंद्रक पाया जाता है और ये प्रोकैरियोटिक होते हैं। इनमें झिल्लीबद्ध या फिर मेम्ब्रेन बाउंड कोशिकांगों का अभाव होता है।
cyanobacteria में भोज्य पदार्थों का जो संग्रहण है वो स्टार्च एवं प्रोटीन के रूप में किया जाता है और इनमें जो गैस वैक्यूल है वो पाया जाता है जो इन्हें तैरने में सहायक पहुंचाती हैं। यदि हम यहाँ पे देखें तो इनमें प्रजननांगों का अभाव पाया जाता है। cyanobacteria में लैंगिक प्रजनन तथा चल प्रजनक संरचनाओं का भी अभाव होता है। इनमें जो प्रजनन है वो एकाइनिड्स, हार्मोगोम्स और हिट्रोसिस्ट आदि के द्वारा होता है। यदि हम यहाँ पे cyanobacteria का एग्जाम्पल देखें तो नास्टाक, एनाबीना, ऑसिलेटोरिया, माइक्रोसिस्टिस इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे।
अब हम यहाँ पे देखेंगे archaebacteria क्या होते हैं। यहाँ पे यदि हम बात करें तो archaebacteria जीवाणुओं का एक प्राचीनतम समूह है और इनकी जो कोशिकाओं की कोशिका भित्ति है या फिर जो सेल वॉल है वो पॉलीसेकेराइड और प्रोटीन की बनी होती है और इनकी जो कोशिका झिल्ली है वो लिपिड की शाखित श्रृंखलाओं की बनी होती है या फिर इनमें जो है लिपिड की श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। इस प्रकार की जो झिल्ली होती है या फिर मेम्ब्रेन होती है वो archaebacteria को साधारण ताप और पीएच से रक्षा करती है। इनकी जो भित्ति होती है या फिर जो सेल वॉल होती है उसमें पेप्टिडोग्लाइकॉन नहीं पाया जाता। यदि हम देखें तो archaebacteria को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला है मेथेनोजेंस, इसके अंतर्गत वे अवायवीय जीवाणु आते हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड या फिर फॉर्मिक अम्ल से मीथेन गैस पैदा करते हैं। इसी कारण इन्हें मीथेन उत्पादक जीवाणु या फिर मेथेनोजेंस कहा जाता है।
मेथेनोजेंस जो है वो दलदल भूमि और पशुओं के प्रथम अमाशय में पाए जाते हैं। प्रथम अमाशय के अंदर ये सेल्यूलोज का किण्वन या अपघटन करते हैं। ये जीवाणु ही जैव गैस संयंत्रों या फिर जिसे बायोगैस प्लांट कहा जाता है उसमें जो मीथेन गैस है उसको उत्पन्न करते हैं। यदि हम देखें इसका एग्जाम्पल मेथेनोजेंस के तो मेथेनोबैक्टीरिया, मेथेनोकोकस इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे।
हमारा यहाँ पे दूसरा archaebacteria है हेलोफिल्स। यदि हम देखें तो ये ऐसे archaebacteria हैं जो अधिक नमक की सांद्रता वाले घोलों में पाए जाते हैं, इसी कारण इन्हें हेलोफिल्स या फिर लवण प्रिय बैक्टीरिया भी कहते हैं। सूर्य के प्रकाश में रहने पर इनमें बैंगनी रंग की एक वर्णकीय झिल्ली विकसित हो जाती है जो कि प्रकाश का उपयोग करके एटीपी का संश्लेषण करती हैं, जिनका उपयोग ये उपापचय क्रियाओं में करते हैं। यदि हम यहाँ पे हेलोफिल्स बैक्टीरिया का एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पे है हेलोबैक्टीरियम और हेलोकोकस। हमारा यहाँ पे तीसरा जो टाइप्स है तो ये है थर्मो एसिडोफिल्स। यदि हम देखें तो थर्मो एसिडोफिल्स ऐसे वायवीय या फिर अवायवीय बैक्टीरिया हैं जो गर्म तथा गंधक युक्त झरनों में पाए जाते हैं। ये वायवीय परिस्थिति में गंधक को गंधक के अम्ल में ऑक्सीकृत कर देते हैं। और यदि हम देखें तो ये जो थर्मो एसिडोफिल्स होते हैं ये थर्मो एसिडोफिल्स या ताप और अम्ल प्रिय हो सकते हैं या फिर होते हैं। यदि हम देखें तो यहाँ पे जो archaebacteria हैं वे किसी भी परिस्थिति में रह सकते हैं और अपना जो विकास है वो कर सकते हैं। इसी कारण इन्हें जीवित जीवाश्म भी कहा जाता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये सबसे पहले पैदा हुए जीवों, जीवों में से एक हैं और इसी कारण इन्हें जीवित जीवाश्म कह दिया जाता है।
तो दोस्तों यहाँ पे जो मोनेरा जगत को हम क्लासीफाई कर सकते थे तो हमने यहाँ पे चार क्लासिफिकेशन आज देख लिया, bacteria, actinomycetes, cyanobacteria और आर-, archaebacteria. यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और हाँ बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए पहले और आप उसे देख पाएँ। Thank you for watching.